वेलकम तु टेकनिकल मास्ट, जेकोब महुवल मास्ट, जेकोब राज की वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि आपने नो कोपीराइट साउंड से, NCS के उपर से जो फ्री म्यूजिक यूज करना है, वो कैसे यूज करना है, क्यूंकि बहुत से दोस्त वो करते हैं, कि वीडियो के लिए वो म्यूजिक जो है अच्छा सा वो चुन तो लेते हैं, लेकिन जब उसको अपनी वीडियो में ने के चैनल के उपर कोपीराइट कलेम, कोपीराइट स्ट्राइब आज आती है, तो आप में कोपीराइट कलेम से कैसे बचना है वो मैं आज आपको वीडियो में बताने माला हूं तो चलिए वीडियो को शुरु करते हैं जे तो दोस्तों आप को बता दूंके NCS कोई भी भी music आप use करते हैं तो बिल्कुल free of cost है आप उसको इसकल कर सकते हैं उसको monetize कर सकते हैं वीडियो को आप उस music को जिसतना से भी चाहिए ethic कर सकते हैं लेकिन NCS ने अपनी कुछ पॉलिसीज रखी हैं अगर आप उन पॉलिसीज की खलाफ वर्दी करते हैं तो तब आपके चैनल के ओपर ना सिर्फ कॉपिराइट क्लेम आता है बल्किए आप उन वीडियों को वनिटाइज भी नहीं कर सकते हैं तो आपको करना सिर्फ इतना सा है कि आपको सही तरीके से म्यूजिक पर इस्तमाल करना है तो मैं आपको बताता हूँ कि आपने कैसे इस्तमाल करना है जब भी आपने कोई भी म्यूजिक सिलेक्ट करना है तो आपने उसको डाउमलोड करने से पहले आपने उस वीडियो की डिस इसको देख लेना है उसकी description में जब आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि नीचे वहां पर एक section में लिखावा होगा कि support the artist या artist का नाम होगा let's suppose कि आपने गाना सिलेक्ट किया उस artist का नाम है cartoon और आपने देखा कि नीचे जाकर आपने description में देखना है कि cartoon का नाम कहां पर आ रहा है और इसके नीचे कुछ links होंगे वो आपने copy करने है और उनको आपने paste कर देना है अपनी video की description में जिसमें आपने वो गाना यूज किया जवा होगा ऐसा करने से claim कभी कभी आ भी जाता है कभी कभी नहीं आता है ज़र्वातर नहीं आता है लेकिन जब claim आता है तो वह fake भी हो सकता है जूटा भी हो सकता है बहुत यह सी company's बनी हुए जो कि fake आपके ओपर copyright strike मालती है fake copyright claim करती है और आपसे आपकी जो earning या उसको छ पर उन्होंने एक line लिखी हुई है जिसमें उन्होंने अपनी terms and conditions बताई है अपनी policy बताई है कि use कैसे करना इस music को अपनी वीडियो के अदर तो जब आप उसके पर click करेंगे तो आपके सामने एक website कुल जाएगी जो कि NCS के अपनी website है और यहां पर कुछ epic use है कुछ frequently asked questions है उनके अंदर उनकी answers उन्होंने दिये हुएं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर वो आपको बता रहे हैं कि अगर आप commercial use करना चाहते हैं इनके गाने को तो आप कैसे use कर सकते हैं उसके लिए एक form होता है जिसको आपको fill करना पड़ता है और उस form को fill करने से आपन रहां की वीडियो बनाते हैं उनके अंदर इस music का क्या काम है क्यों use कर रहे हैं तो यह सब कुछ बताना आपने अपने चैनल का link देना है इससे होगा यह के ncs को पता चल जाएगा कि यह channel है जो के हमारे music को use कर रहा है और यह बिलकुल भी गलत काम नहीं कर रहा है जिसकी व कि अब लेट सब्सक्राइब करना है तो उसको कैसे दूर करना है उसके लिए अपने website के ऊपर बताया हुआ है अगर आप जाकर देखें तो वहां पर उन्हें बताया है कि आप copyright क्लेम आ जाता है आप फिर भी अगर आपको copyright strike आ जाती है जो कि फेक होगी तो उसके लिए को एक form दिया जाता है उस form को आपने फिल करना है उस form को फिल करने से होगा यह के NCS खुद आपके हग के लिए लड़ेगा और NCS जो है वो फेक copyright strike आपके चैनल से हटवा देगा वो फेक copyright claim आपके चैनल से हटवा देगा तो आपने करना सिरफ यह कि उस वीडियो का link डालना है जिस वीडियो के ऊपर आपको copyright strike है copyright claim आया है और आपने उसका screenshot लगना है कि कौन सी company ने आपके साथ यह fraud किये और NCS फूर उसके साथ निबट लेगा और आपके चैनल को बिलकुल सेफ कर देगा और आपकी जो copyright strike है copyright claim है उसको बिलकुल दूर कर देगा इसके लिए अगर है ताके आप लोग इसमें से सिलेक्ट कर सके यह वो वाले गाने हैं जो कि ज्यादातर famous यूट्यूबर्स जो हैं वो यूज करते हैं तो अगर आप इस तरह की मजीद playlist चाहते हैं कि मैं upload करता रहूं future में तो चैनल को subscribe करें और bell icon को press कर लें ताके आने वाली मजीद वीडि